Hello Friends, aaj ke iss video में हम आपको UPTU LEET के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के बारे में बताएंगे। इस वीडियो में हम आपको UPTU LEET के सन 2011 और 2012 में जो क्वेश्चंस आए हुए थे उस क्वेश्चन पेपर के बारे में बताएंगे कि आप उस क्वेश्चन पेपर को कैसे और कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल के किसी ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसा कि मैंने यहाँ पे यूसी ब्राउज़र ओपन किया हुआ है। उसके बाद मैंने यहाँ पे गूगल में इंटर किया हुआ है, तो आप भी गूगल में जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है UPTU LEET book, इतना आपको लिखना है UPTU LEET book। उसके बाद सर्च करना है। तो सर्च करने के बाद आपके सामने बहुत सारे लिंक्स आएंगे, तो आप स्क्रॉल करते जाएंगे, स्क्रॉल करते जाएंगे। स्क्रॉल करने के बाद इस वाले वाले पर आएंगे आप, UPTU LEET old question papers और मॉडल पेपर्स entrance exam dot net. तो इस वाले लिंक पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपके सामने एक ऐसे पेज पे लाएगा जहां से आप अपने UPTU LEET के सन 2011 और 2012 के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस पेज पे आने के बाद आप फिर स्क्रॉल करेंगे, नीचे आएंगे, स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे। तो नीचे आने के बाद जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं दिया हुआ है, हम जूम कर दे रहे हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं UPTU LEET 2011 question paper, उसके नीचे UPTU LEET 2012 question paper, मतलब सन 2011 और 2012 में जो क्वेश्चन आए हुए थे एंट्रेंस एग्जाम में लीट के लिए, वो क्वेश्चन पेपर यहाँ पे अवेलेबल हैं। इसको आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली आप UPTU LEET 2011 question paper वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है। तो डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे तो ये क्वेश्चन पेपर आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा और वहाँ से आप इस क्वेश्चन पेपर को यूज कर सकते हैं, इसको देख सकते हैं और इसके थ्रू अपने UPTU एंट्रेंस एग्जाम के लिए बेस्ट तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं, अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि आपको इस क्वेश्चन पेपर को कहाँ से और कैसे डाउनलोड करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो पर लाइक जरूर करें और अगर आप इसी तरह से UPTU LEET से रिलेटेड और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे इस चैनल से फिर में जुड़ सकते हैं। फिर मिलते हैं हम किसी और वीडियो के ऊपर, तब तक के लिए गुड बाय।